Welcome to our YouTube channel physical education with Nikhil. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि Exercise करने से Muscular System पे क्या-क्या इफेक्ट पड़ते हैं। लास्ट वीडियो में हमने Exercise के रेस्पिरेटरी सिस्टम पे इफेक्ट के बारे में पढ़ा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप ऊपर टॉप राइट कॉर्नर पर क्लिक करके उस वीडियो तक पहुंच सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बिना समय गवाए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। सबसे पहला इफेक्ट है इंक्रीज इन ब्लड फ्लो। तो रेगुलर Exercise करने से हमारे मसल टिश्यूज़ में जो ब्लड फ्लो की वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ हो जाती है और ये लगभग 25 गुना तक बढ़ाई जा सकती है। इसके बाद है रेस्पिरेशन। Exercise करते समय हमारे muscles रिपीटेडली कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होते हैं और ऐसा करने के लिए उनको एनर्जी की ज़रूरत होती है और ये एनर्जी उनको एक केमिकल एटीपी से प्रोवाइड होती है। एटीपी का मतलब है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट और एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए ये केमिकल ब्रेक डाउन होके एडीपी में बदल जाता है, यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट में बदल जाता है। जब हमारे मसल टिश्यूज़ में भारी मात्रा में oxygen अवेलेबल होगी तो इनमें एनर्जी एरोबिकली प्रोड्यूस होगी और इस तरह muscles को ज़्यादा oxygen मिलेगी। इसके बाद है मसल साइज़। तो मसल साइज़ ज़्यादातर एक पर्सन की जीन्स पे डिपेंड करता है, बट Exercise करने से मसल के साइज़ को इंक्रीज़ किया जा सकता है। आगे है blood supply. रेगुलर Exercise करने से जो ब्लड वेसल्स और कैपिलरीज की क्वांटिटी है उनको इंक्रीज़ किया जा सकता है, जिससे कि blood supply ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ होगी। इसके बाद है मसल coordination. रेगुलर Exercise करने से हमारे muscles के बीच coordination बढ़ता है और ये coordination हमें किसी भी तरह की स्किल को परफॉर्म करने में मदद करता है। इसके बाद है मसल बायोकेमिस्ट्री। तो Exercise के कारण muscles में कई तरह के बायोकेमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं, जैसे कि इसके द्वारा माइटोकॉन्ड्रिया का साइज़ और क्वांटिटी दोनों इंक्रीज़ होते हैं। इसके अलावा मसल टिश्यूज़ में एंजाइम्स की एक्टिविटी भी इंक्रीज़ होती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार हमारे चैनल पर भी विजिट ज़रूर करें। हमने फिजियोलॉजी और इंजरीज इन स्पोर्ट्स की एक अलग प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। So thanks for watching and take care.